नमस्कार विद्यार्थियों, आज की कक्षा में हम पाठ चौदह खान पान की बदलती तस्वीर के शेष रहे प्रश्नों का अभ्यास करेंगे। प्रश्न है, घर से बातचीत करके पता कीजिए कि आपके घर में क्या चीज़ें पकती है और क्या चीज़ें बनी बनाई बाज़ार से आती है। इनमें से बाज़ार से आने वाली कौन सी चीज़ें आपके माँ और पिताजी के बचपन में घर में बनती थी? उत्तर, हमारे घर में बनने वाली चीज़ें हो सकती है दाल, रोटी, सब्जी, कढ़ी, राजमा चावल, छोले भटूरे, खीर, हलवा आदि। और बाज़ार से आने वाली चीज़ें हो सकती हैं समोसे, जलेबी, ब्रेड पकौड़े, बर्फ़ी, आइसक्रीम, ढोकला और गुलाब जामुन आदि। अगला प्रश्न है, यहाँ खाने पकाने और स्वाद से संबंधित कुछ शब्द दिए गए हैं, इन्हें ध्यान से देखिए और उनका वर्गीकरण कीजिए। शब्द हैं उबालना, तलना, भूनना, सेकना, दाल, भात, रोटी, पापड़, आलू, बैंगन, खट्टा, मीठा, तीखा, नमकीन और कसेला। उत्तर, इन शब्दों में से भोजन से संबंधित सामग्री है सब्जी, दाल, भात, रोटी, पापड़ और बैंगन। कैसे पकाए जाते हैं और इनका स्वाद कैसा होता है? सब्जी उबाल कर बनाई जाती है और स्वाद नमकीन। दाल उबाल कर बनाई जाती है, स्वाद मीठा या नमकीन। भात यानी चावल उबाल कर बनाए जाते हैं, स्वाद मीठा। रोटी सेक कर, स्वाद नमकीन। पापड़ भूनकर, स्वाद मीठा या नमकीन। बैंगन तलना या भूनना, स्वाद कसेला। प्रश्न है, पिछली शताब्दी में खान पान की बदलती हुई तस्वीर का खाका खींचें तो इस प्रकार होगा। यानी पिछले साठ सालों में यदि खान पान की बदलती हुई तस्वीर का खाका खींचे तो इस प्रकार से होगा। सन साठ के दशक में छोले भटूरे, सन सत्तर के दशक में इडली डोसा, सन अस्सी का दशक तिब्बती भोजन, सन नब्बे के दशक पिज़्ज़ा पाव भाजी। इसी प्रकार आप कुछ कपड़ों या पोशाकों की बदलती हुई तस्वीर का खाका खींचिए। उत्तर, देखिए जिस प्रकार से खान पान में तस्वीर बदली है, उसी प्रकार रहन सहन की अर्थात पहनावे की तस्वीर भी बदली है। यानी कि जिस प्रकार खान पान में बदलाव आया है, वैसे ही पहनावे में भी बदलाव आया है। तो आइए देखते हैं कि किस दशक में महिला और पुरुष किस प्रकार के वस्त्र पहना करते थे। सन साठ का दशक महिला वर्ग के लिए लहंगा, चोली, सलवार, कमीज, साड़ी और ब्लाउज। पुरुष वर्ग के लिए पैंट, कमीज, कुर्ता, पायजामा। सन सत्तर का दशक bell bottom, top, frock, slacks, top, sari, blouse, salwar, kameez आदि। पुरुष वर्ग कोट पैंट, कमीज, टाई, कुर्ता, पायजामा आदि। सन अस्सी का दशक महिला वर्ग के लिए जींस, टॉप, सलवार, पजामी, कमीज, साड़ी, ब्लाउज। पुरुष वर्ग के लिए कोट पैंट, कमीज, जींस, टी शर्ट, कुर्ता, पायजामा, पठानी सूट। सन नब्बे का दशक महिला वर्ग के लिए skirt, jeans, top, sari, blouse, salwar, kameez, पजामी। पुरुष वर्ग के लिए कोट पैंट, कमीज, जींस, टी शर्ट, कुर्ता, पायजामा, पठानी सूट, शेरवानी, पजामी व दुपट्टा आदि। अगला प्रश्न है, फास्ट फ़ूड यानी तुरंत भोजन से मुनाफे या फिर नुकसान पर कक्षा में वाद विवाद करें। यानी कि फास्ट फ़ूड जो है उसको खाने से क्या फ़ायदा या क्या नुकसान होता है। तो देखिए, इसका उत्तर हो सकता है, फास्ट फ़ूड भोजन तैयार करने में तो समय की बचत होती है, साथ ही साथ स्वादिष्ट भी होते हैं। यानी कि फास्ट फ़ूड है वो जल्दी तैयार होता है तो समय की बचत होती है और इसके साथ साथ वह स्वादिष्ट भी होता है, लेकिन स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है और कई तरह की बीमारियों को भी जन्म देते हैं। अगला प्रश्न है, हर शहर कस्बे में कुछ ऐसी जगह होती है जो अपने किसी खास व्यंजन के लिए जानी जाती हैं। आप अपने शहर या कस्बे का नक्शा बनाकर उसमें ऐसी सभी जगहों को दर्शाइए। तो आप ये प्रश्न स्वयं भी कर सकते हैं। आइए इसके अलावा शहरों के कुछ शहरों के उदाहरण इस प्रश्न के उत्तर में देखते हैं। उत्तर राज्य दिल्ली शहर चांदनी चौक पहाड़गंज। व्यंजन पराठे, फलूदा, कुल्फी, छोले भटूरे। राज्य हरियाणा, शहर मुरथल, व्यंजन आलू के पराठे। राज्य महाराष्ट्र, शहर Mumbai, gateway of India. Veg pav bhaji, Poona बड़ा पाव। राज्य आंध्र प्रदेश, शहर हैदराबाद, व्यंजन बिरयानी, सेवइयों का मीठा। राज्य पश्चिम बंगाल, शहर कोलकाता, व्यंजन संदेश, रसगुल्ला, मिष्टी दोही। राज्य तमिलनाडु, शहर चेन्नई, व्यंजन इडली, डोसा, सांभर। राज्य राजस्थान, शहर जयपुर, व्यंजन दाल बाटी और चूरमा। राज्य गुजरात, शहर गांधीनगर, व्यंजन ढोकला, खांडवी, थेपला। अगला प्रश्न भाषा की बात से है। प्रश्न है, खान पान शब्द खान और पान दो शब्दों को जोड़कर बना है। खान पान शब्द में और छिपा हुआ है। जिन दो शब्दों के योग में और अथवा या जैसे योजक शब्द छिपे हों, उन्हें द्वंद्व समास कहते हैं। नीचे द्वंद्व समास के कुछ उदाहरण दिए गए हैं, इनका वाक्यों में प्रयोग कीजिए और अर्थ समझिए। शब्द है सीना पिरोना, लंबा चौड़ा, भला बुरा, कहा सुनी, चलना फिरना, घास फूस। उत्तर, सीना पिरोना यानी सीना और पिरोना। वाक्य, नेहा सीने पिरोने की कला में काफ़ी अनुभवी है। अगला शब्द है भला बुरा यानी कि भला और बुरा। मैंने उसे भला बुरा कहा। आगे चलना फिरना यानी चलना और फिरना। चलना फिरना स्वास्थ्य के लिए लाभदायक है। आगे लंबा चौड़ा यानी कि लंबा और चौड़ा। धनीराम का व्यापार लंबा चौड़ा है। कहा सुनी, कहा और सुनी। सास बहू में खूब कहा सुनी हो गई। घास फूस यानी घास और फूस। उसका घर घास फूस का बना है। अगला प्रश्न है, खान पान संस्कृति का राष्ट्रीय एकता में क्या योगदान है? उत्तर, खान पान संस्कृति का राष्ट्रीय एकता में महत्वपूर्ण योगदान है। खाने पीने के व्यंजनों का प्रभाव एक प्रदेश से दूसरे प्रदेश में बढ़ता जा रहा है। उदाहरण के तौर पर उत्तर भारत के व्यंजन दक्षिण भारत व दक्षिण के व्यंजन उत्तर भारत में अब काफ़ी प्रचलित हैं। इससे लोगों में मेल जोल भी बढ़ता जा रहा है, जिससे राष्ट्रीय एकता को बढ़ावा मिलता है। प्रश्न है, स्थानीय व्यंजनों का पुनरुद्धार क्यों ज़रूरी है? उत्तर, स्थानीय व्यंजन किसी न किसी स्थान विशेष से जुड़े हैं। वे हमारी संस्कृति की धरोहर हैं। उनसे हमारी पसंद, रुचि और पहचान होती है। इसलिए भारतीय व्यंजनों का पुनरुद्धार आवश्यक है, क्योंकि पश्चिमी प्रभाव के कारण अपना अस्तित्व खोते जा रहे हैं। अतः इनको पुनः प्रचलित करने की आवश्यकता है।